अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, welcome to ज़ोर का जोर। मीरब ज़ीशान की तरफ से आपको बहुत बहुत खुश आमदीद। और जैसा कि आप लोग मेरी बैक पर देख रहे हैं कि Kings Karachi Premier League powered by Winterland जारी है और एक ज़बरदस्त किस्म का मैच हुआ। अभी 194 रन्स का टारगेट मिला है फर्स्ट इनिंग्स के अंदर और FB area Kings FB area Tigers जो हैं वो परफॉर्म कर रहे हैं और इनके अंदर बहुत सारे सीनियर क्रिकेटर्स भी हैं। तो इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं। ऑस्ट्रेलिया सीरीज़ भी है आगे, इसकी प्लेइंग इलेवन भी अनाउंस कर दी गई है, इस हवाले से भी गुफ्तगू करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं, किसी किस्म के इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं है, Tauseef Ahmad साहब साबिक क्रिकेटर हैं और बहुत सारी खिदमात इनके Pakistan क्रिकेट के लिए हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
जी वालेकुम सलाम, शुक्रिया बहन।
Tauseef साहब, अगर हम बात करते हैं अभी, क्योंकि आज का मैच अगर हम देखते हैं हर दिन एक टारगेट जो है वो पहले से बेहतर हो रहा है, पिच की कंडीशन भी बेहतर हो रही है और FB Area Tigers ने अभी एक अच्छा खासा टारगेट दिया। इससे पहले उन्होंने 160 रन का दिया था, मैच भी विन किया था।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
अभी भी बहुत शानदार अंदाज में इन्होंने क्रिकेट खेली है। क्या फ्यूचर देख रहे हैं इन बच्चों का?
देखिए बिल्कुल, और मैं तो क्रेडिट देता हूँ जो लोग ये इस तरह के टूर्नामेंट कराते हैं, और ज़ाहिर है मुईज़ साहब और इनकी फैमिली जो है इनको क्रेडिट जाता है कि इसमें मैं एक चीज़ नहीं, इसमें कई चीज़ें देखता हूँ।
हम्म
एक तो जो हालात इस वक्त चल रहे हैं उनको भी मैं सबसे पहले उसको देखता हूँ। इसलिए देखता हूँ कि देखिए बेरोज़गारी इतनी हुई हुई है, प्लेयर ये जो बेचारे हैं ये इनकी कोई ज़रिया माश नहीं है, और ये खेलेंगे, पैसे मिलेंगे और लोग टीवी पे इनको देखेंगे एक्चुअल।
हम्म बिल्कुल।
इसमें कुछ प्लेयर ऐसे खेल रहे हैं जो मेरे साथ, कुछ में ये वहाज जो अभी पचास करके गए, ये इन्होंने मेरे साथ बांग्लादेश का टूर किया, मैं एज ए सिलेक्टर और मैनेजर था।
हाँ हाँ हाँ, वहाज रियाज।
तो मतलब देखे हुए, अगर ये टीवी पे मैच आएंगे ना तो लोग देख सकेंगे इसको।
हम्म
तो जब वो ऐसे ही खेल के चले जाएंगे किसी को पता नहीं। अब यह है पूरे दुनिया में ही ऑलमोस्ट जा, जा रहा है अगर, तो वो लोग देखेंगे कि जो है ये प्लेयर तो बहुत अच्छा है, ये क्यों नहीं खेल रहा, क्या है ये, मतलब आई I mean mean, पता चलता है।
बिल्कुल सही बात है।
तो ये मेरा ख्याल है एक बड़ी ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी इनके लिए भी है, और क्रेडिट गोज़ टू डेफिनेटली जो लोग इसको ऑर्गेनाइज करते हैं।
निगाह में आ जाएंगे, एक अपॉर्चुनिटी का दरवाज़ा खुल सकता है इनके लिए, मौके फ़राहम हो सकते हैं।
एग्जैक्टली।
बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अभी आगे आए हैं। ख्वाजा नाफे की बात की जाए, एक बहुत अच्छा नाम है PSL से, उनको भी काफ़ी ज़्यादा हौसला अफजाई भी मिली है, नज़रों में आए हैं। Tauseef साहब, अगर हम बात करें इसके बाद, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया सीरीज़ में हमारे बहुत सारे नए प्लेयर्स हैं, मोहम्मद हसनैन भी हैं और तीन ODI के मैचेस हैं, तीन T20 के मैचेस हैं, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम? कोई हिस्ट्री कायम कर सकते हैं? ऑस्ट्रेलिया हमेशा से हमारे लिए मुश्किल रहा है, बल्कि आप तो डेफिनेटली आप तो जानते हैं, आपका लास्ट I guess जो मैच था वो भी ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ ही था। आ, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, मुश्किलात पेश आ सकती हैं?
देखिए नेवर नो, ये देखिए इस वक्त क्रिकेट बहुत उरूज पे हो चुकी है और दुनिया में क्रिकेट जो है बिल्कुल चेंज हो चुकी है।
हम्म
अनफॉर्चुनेटली हम ज़रा काफ़ी पीछे हैं, थोड़ा नहीं काफ़ी पीछे हैं। और ये शॉर्ट फॉर्मेट में तो हम वैसे भी one day is okay, twenty में हर आदमी ट्वेंटी की सोचता है हर, तो ये मैं क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, बल्कि ये क्रिकेट बोर्ड को सोचना पड़ेगा कि हमें किस फॉर्मेट में किसको रखना है और प्लेयर को भी देखना है, क्योंकि हर प्लेयर अभी चाहता है कि मैं ट्वेंटी ट्वेंटी खेलूँ और जो है बस वो है, और ज़ाहिर है उसमें पैसा है अपनी जगह, लेकिन ये ये ऐसे नहीं होता।
हम्म
प्लेयर को सोचना पड़ेगा कि आप इतने यंग हो, सारा है, और लेकिन आप भी चार ओवर की क्रिकेट खेलते हो, आपका यूज़ टू है ही नहीं। बॉलर की ख़ास तौर पे बात करता हूँ कि आपका आम यूज़ टू नहीं है, जब तक आप लंबी लंबी बॉलिंग नहीं करेंगे आप किस तरह। तो आई थिंक मेरा ख्याल ये टूर इनके लिए इनके लिए भी अपॉर्चुनिटी है। ज़ाहिर है फर्स्ट क्लास खेल के ये लोग गए हैं, आ, लेकिन जिम्मेदारी है। और मैं समझता हूँ अगर खुदा ना करे खुदा ना करे अगर फेल भी होते हैं ना, तो इनको अपनी पाइपलाइन से हटाए नहीं, क्योंकि अक्सर यही होता है कि जैसे ही ख़त्म हो जी एक टूर के बाद उनको जो है, ये अब से नहीं हो रहा, काफ़ी पहले से होता है।
बाहर कर दिया जाए।
तो इन पे नज़र रखी जाए और इनको एन एस एन सी ए हमारा है वहाँ पे ज़रूर लेके जाएं। कल बीस पच्चीस लड़के आपके दुनिया क्रिकेट में इस वक्त हर टीम के पास बैकअप, यानी पीछे जो लोग बैठे हैं तीन चार पांच प्लेयर तो बैठे होते हैं जो किसी को जो है वो कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं।
हम्म।
तो वो उस लिहाज से मैं समझता हूँ कि है है मुश्किल टूर, ये तो मानने की बात है। आ, लेकिन आमिर जमाल जैसा पहले टूर पे गया और उसने रन्स भी बनाए, और तो ऐसा कोई प्लेयर आ गया तो और कर सकते हैं, ये ऐसा नहीं है।
बिल्कुल। काया पलट सकती है।
जी हाँ,
तो तौसीफ साहब, अगर हम बात करें ये कैटेगरीज इससे पहले जो अनाउंस की गई हैं उसमें babar azam और मोहम्मद रिजवान को ए कैटेगरी में रखा गया, शाहीन शाह और नसीम शाह को बी कैटेगरी में रखा गया, साजिद नुमान ने इतनी बेहतरीन परफॉर्मेंस दी और उनको सी कैटेगरी में रखा गया। ये कैटेगरीज डिसाइड करने का जो पैमाना है, डोंट यू थिंक कि ये भी कहीं ना कहीं डिस्करेजमेंट आ जाती है इसकी वजह से? अब शाहीन, नसीम शाह ये बहुत बड़े नाम है हमारी बॉलिंग में।
देखिए कैटेगरी की एक वो तो है, रिस्ट्रिक्शन है, और उसको ये देखते हैं कि कौन सा प्लेयर जो है आगे आने वाले फ्यूचर में, मतलब आप ट्वेंटी ट्वेंटी अगर खेल रहे हैं या वनडे खेल रहे हैं और तीनों फॉर्मेट अगर आप खेल रहे हैं, और उसमें देखिए अभी तो कोई पैमाना एज सच खेल ज़रूर रहे थे, लेकिन मेरी अपनी नज़र में जो मैं क्रिकेट बोर्ड से भी और चेयरमैनों से भी बात कर चुका हूँ, चेयरमैन से, कि आप इनकी कैटेगरी उस वक्त चेंज करें कि एक वो दे दें, टाइम दे दें कि इतने मैचेस टेस्ट मैच, इतने ही वनडे, इतने ट्वेंटी, अगर सारे फॉर्मेट के इसमें इनकी परफॉर्मेंस कितनी हो, कैसी हो सकती, उसके बाद जो है इनका जो भी रैंक है होना ही चाहिए।
हम्म। हाँ। हम्म। सिलेक्शन होनी चाहिए।
आप परफॉर्मेंस नहीं कर रहे, एक दो इनिंग खेली उसके बाद आप लंबा चले जा रहे हो, तो ये भी गलत है।
हम्म।
तो आई थिंक देखिए इसमें यही है, फ्यूचर देखना इसी तरह पड़ता है कि आया अगर कोई एक बाबर है तो वो आगे आने वाला जो टूर्स हैं और उसमें कितना खेलेगा वो, और ऐसे ही और कई प्लेयर। तो ये एक तरीक़ेकार है, डोमेस्टिक अपनी जगह है, वो उसको भी काउंट किया जाता है, डोमेस्टिक है।
हम्म।
फिर फर्स्ट क्लास मैच के अलावा भी जो टूर्स में मैचेस होते हैं, ए टीम के साथ गए वहाँ पे खेले, तो ये उस हिसाब से जो है इनको जो है ये मिलते हैं और होना भी यही चाहिए।
इनकी मेयार पे इनको आना चाहिए।
इसी तरह आप जो है अपनी सीनियर है अपनी जगह, मगर सीनियर का मेरी अपनी नज़र में सीनियर का ये नहीं मतलब कि बस आप उनको सारा ही कुछ दे दें, नहीं, ये मैं नहीं, वो परफॉर्मेंस पे होना चाहिए।
हर हाल में वो ए में ही हैं,
दुनिया में ऐसा होता है।
परफॉर्मेंस पे होना चाहिए। बिल्कुल सही बात है। Fakhar Zaman की अगर बात की जाए, काफ़ी ज़्यादा अंडर फायर रहे babar azam के हवाले से ट्वीट की, उसके बाद उनके जो भाई थे उन्होंने कहा कि इन्होंने साया कॉरपोरेशन से भी राहें जुदा कर ली हैं, फिर उन्होंने ट्वीट डिलीट भी कर दिया। फिर Fakhar Zaman ने भी कहा कि मैंने ये ट्वीट नहीं किया मेरे हवाले से, मतलब कुछ सोर्सेज ये बताते हैं। ये ट्वीट करना ना करना, babar azam को सपोर्ट करना ना करना, इस ये इस चक्कर में Fakhar Zaman जो है हमारे एक बड़े अच्छे क्रिकेटर हैं जो अंडर फायर आ गए हैं। बाबर ने इस हवाले से कोई गुफ्तगू नहीं की।
देखिए, अंडर फायर तो कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है, मतलब मैं तो हमेशा कहता हूँ, और ऐसे ही इसने तो गलती तो की है, इसमें तो कोई दो राय है नहीं, लेकिन कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने आपकी इस पीसीबी में होते हुए स्टिल अभी तक हैं।
हम्म हम्म हम्म
जो अज़हर महमूद की मैं बात कर लेता हूँ कि उन्होंने babar azam को पीसीबी में अभी होते हुए वुमेंस के उन्होंने उसको क्रिटिसाइज़ किया उनको, तो आई मीन एक पैमाना होना चाहिए।
हम्म
इसने गलती की है अपनी जगह, लेकिन इसको ट्रीट गलत किया गया।
हम्म
मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा बैठ के बात की जाती।
हम्म नरमी रखनी चाहिए थी।
अब तो ये जाहिर हो गया, अब प्लेयर अगर किसी के लिए हामी भर रहा है, इससे पहले क्या कुछ नहीं हुआ, इसके बारे में मत सोचना कि ये ऐसा हो जाएगा। कई ऐसे प्लेयरों ने स्टेटमेंट भी दिए और देखें ये तो हमारा टाइगर, हम ना, इस पे पीसीबी को इतना स्टैंड लेना पड़ेगा कि आप हिल ना सकें। भाई वजह उसकी ये है कि आपके पास बैकअप नहीं है, बैकअप आपके पास हो तो ये कोई भी नहीं हिल सकता।
हाँ।
मैं इनके अगेंस्ट नहीं, लेकिन ये हिल ना सकेंगे, बिल्कुल नहीं हिलेंगे।
हम्म हम्म बिल्कुल सही है। बहुत शुक्रिया तौसीफ़ साहब आपका, thank you so much.
Thank you very much.
और आपने गुफ्तगू सुनी और डेफिनेटली काफ़ी सारे ऐसे सवालात आपके माइंड में होंगे जिनके जवाबात आज Tauseef Ahmad साहब ने हमें दिए हैं। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ, सेकंड इनिंग्स शुरू होने वाली है, आपको ज्वाइन करूँगी कुछ ही देर के बाद। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।